Hello friends, hello students, welcome to the English classes. ये क्लास नाइन्थ के इंग्लिश के बीहाइव टेक्स्ट बुक का चैप्टर नंबर सेवन है, packing by Jerome K Jerome. इसका आज हम लोग एमसीक्यूज करेंगे, multiple choice questions. This is very important for your examination. यदि इसके पहले की वीडियोज़ आपने नहीं देखी है तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वहाँ अपने क्लास को सेलेक्ट करके और वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आइए बिना देर के हम इसे शुरू करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, the chapter the packing is an extract from, यानी अध्याय the packing इसका एक उद्धरण है। ए नंबर है मालगुड़ी डेज, यानी मालगुड़ी डेज। बी नंबर है wings of fire, in wings of fire. C number है अल्केमिस्ट, अल्केमिस्ट। डी नंबर है three men in a boat, यानी एक नाव में तीन आदमी। तो इसका सही ऑप्शन है D, three men in a boat. Second number question है, who propose to pack in the first place, सबसे पहले पैक करने का प्रस्ताव किसने रखा? ए नंबर ऑप्शन है जॉर्ज, बी ऑप्शन है हरीश, सी ऑप्शन है जेरोम, डी ऑप्शन है मार्जी। तो इसका सही ऑप्शन है C, Jerome. Three number question है, who took pride in his packing, यानी किसने अपनी पैकिंग पर गर्व किया? ए नंबर है जेरोम, बी नंबर है जॉर्ज, सी नंबर है हरीश, डी नंबर है मॉन्टमोरेंसी। तो इसका सही ऑप्शन है A, Jerome. Fourth number question है, George and Harish accepted Jerome's suggestions with great readiness, यानी जॉर्ज और हरीश ने जेरोम के सुझावों को बड़ी तत्परता से स्वीकार किया। This was quit, यानी ये काफ़ी था। ए नंबर है एक्सपेक्टेड, यानी अपेक्षित। बी नंबर है समथिंग अनकैनी, यानी कुछ अलौकिक। सी नंबर है इंसल्टिंग, यानी अपमानजनक। डी ऑप्शन है डिसग्रेसफुल, यानी शर्मनाक। तो इसका सही ऑप्शन है B, something uncanny. Five number question है, how did George respond to Jerome suggestions of packing, यानी जेरोम के पैकिंग के सुझाव पर जॉर्ज ने क्या प्रतिक्रिया दी? ए ऑप्शन है he cooked his legs under the table, यानी उसने उसके पैरों को मेज के नीचे पका दिया। बी नंबर है went to lie down on the bed, यानी बिस्तर पर लेट गया। सी ऑप्शन है spread himself over an easy chair, यानी खुद को एक आराम कुर्सी पर फैला दिया, यानी लेट गया। D option went out for a walk, टहलने के लिए बाहर चला गया। तो इसका सही ऑप्शन है C, spread himself over an easy chair, खुद को एक आराम आसन कुर्सी पर यानी आसान कुर्सी पर बैठा लिया, फैला लिया।
सिक्स नंबर क्वेश्चन है, what was Jerome's actual intention during packing, यानी पैकिंग के दौरान जेरोम का वास्तविक इरादा क्या था। ए ऑप्शन है he wanted to do it by himself, यानी वह इसे स्वयं करना चाहता था। बी ऑप्शन है he wanted to make the best backpack, यानी वह सबसे अच्छा बैकपैक बनाना चाहता था। सी ऑप्शन है he wanted his clothes to be safe, यानी वह चाहता था कि उसके कपड़े सुरक्षित रहें। डी ऑप्शन है he wanted to survive supervise the whole process, यानी वह पूरी प्रक्रिया की निगरानी करना चाहता था। तो इसका सही ऑप्शन है D, he wanted to supervise the whole process. Seven number question है, George and Harish reactions to the author suggestions of packing made him, लेखक के पैकिंग के सुझाव पर जॉर्ज और हरीश की प्रतिक्रिया ने उसे बनाया। ए ऑप्शन है हैप्पी यानी खुश, बी ऑप्शन है सेटिस्फाइड यानी संतुष्ट, सी ऑप्शन है इरिटेटेड यानी परेशान, डी ऑप्शन है ह्यूमिलिएटेड यानी अपमानित। तो इसका सही ऑप्शन है सी, इरिटेटेड यानी परेशान। एट नंबर क्वेश्चन है, what was the image of the man as portrayed by the author whom he had once lived with, यानी जिस लेखक के साथ वह कभी रहता था उस लेखक द्वारा चित्रित व्यक्ति की छवि क्या थी। ए ऑप्शन है लेजी यानी आलसी, बी ऑप्शन है रिच यानी अमीर, सी ऑप्शन है पुअर यानी गरीब, डी ऑप्शन है क्रिमिनल यानी अपराधी। तो इसका सही ऑप्शन है ए, लेजी यानी आलसी। नाइन नंबर क्वेश्चन है, the author described his nature to be, यानी लेखक ने अपने स्वभाव का वर्णन इस प्रकार किया है। ए ऑप्शन है लेजी यानी आलसी, बी ऑप्शन है रिस्पॉन्सिबल यानी जिम्मेदार, सी ऑप्शन है एनर्जेटिक यानी ऊर्जावान, डी ऑप्शन है इनह्यूमेन यानी मानवीय में। इसका सही ऑप्शन है सी, एनर्जेटिक यानी ऊर्जावान। टेन नंबर क्वेश्चन है, after packing the bag in the first place the author, यानी सबसे पहले बैग पर बैग पैक करने के बाद लेखक, ए ऑप्शन है ब्रैग्ड आउट अबाउट इट यानी इसके बारे में डिंग मारी, बी ऑप्शन है sat on it and strapped it यानी उस पर बैठ गया और उसे बांध दिया, सी ऑप्शन है went to meet his friends यानी अपने दोस्तों से मिलने चला गया, डी ऑप्शन है gave food to his dog अपने कुत्ते को खाना दिया। तो इसका सही ऑप्शन है B, sat on it and strapped it यानी उस पर बैठ गया और उसे बांध दिया। तो हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई होगी तो अपने क्लासमेट के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.